सर मेरा तो एक सुझाव ये है कि जनता को एक आंदोलन जो संगठित होकर लड़ना चाहिए। अगर ये दोनों सरकारें हमारी नहीं सुनती है तो चंडीगढ़ की तर्ज पर भिवाड़ी और धारूहेड़ा को मिला के एक यूनियन टेरिटरी बना दिया जाए। उन लोगों की मंशा काम करने की नहीं है, वो सिर्फ ये चाहते हैं कि भाई हम क्या करें, हमारे हाथ में कुछ नहीं, हम तो इस्तीफा दे देंगे, लेकिन वो इस्तीफा भी नहीं दे देंगे। शायद धारुहेड़ा की जनता तो बिल्कुल यही चाहती है कि किसी तरह से नालायक लोग इस्तीफा दे दे और हमारे को इनसे मुक्ति।
धारुहेड़ा नगर पालिका के पूर्व चेयरमैन संदीप बोहरा ने धारुहेड़ा की गंदे पानी की समस्या को लेकर आज कहा कि अगर दोनों राज्यों की सरकार अपने अपने लोगों को नरकीय जीवन जीने से राहत नहीं दे पा रही तो धारुहेड़ा क्षेत्र और भिवाड़ी क्षेत्र को दोनों राज्यों से अलग कर चंडीगढ़ के जैसा केंद्र शासित बना देना चाहिए। दोनों क्षेत्र के लोग बदहाली का जीवन जीने के लिए मजबूर हैं और कहीं से भी राहत नहीं मिल रही। वर्तमान चुनी हुई धारुहेड़ा नगर पालिका हर तरह से नाकाम साबित हुई है। कोई काम करना नहीं आता, न ही काम करने की कोई प्लानिंग करते हैं। नगर पालिका धारुहेड़ा से लोग पूरी तरह से खफा है। बजट और संसाधन होते हुए भी कोई काम नहीं हो रहा, इसलिए हालात बद से बदतर है। नगर पालिका प्रधान, उप प्रधान दोनों कमीशन खोरी करने तक सीमित। जनहित के बेहतर काम करने की दोनों की कोई मंशा नहीं, दोनों स्वार्थी और मौका परस्त किस्म के हैं। धारुहेड़ा के लोग दोनों से दुखी। मीडिया से बातचीत में संदीप बोहरा ने आगे कहा कि मैं जो सही होता है उसको बिना लाग लपेट के जनहित में स्पष्ट बोल देता हूं और गलत के खिलाफ खुलकर बोलता हूं, इसीलिए बुरा लगता हूं। जब कभी मौका मिलेगा मैं नहीं मेरा काम बोलेगा। संदीप बोहरा मोदी सरकार से लगाएंगे गुहार, लोगों को काले रसायन युक्त गंदे पानी से मिले मुक्ति। मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री से धारुहेड़ा के लोगों और हाईवे 48 की बदहाली का रखेंगे मुद्दा।
जो धारुहेड़ा की चुनी हुई सरकार जो धारुहेड़ा नगर पालिका के अंदर बैठी है, उनकी मंशा में कहीं ना कहीं कुछ कमी है या खोट है, जो इस जो लोग परेशान हैं, जो काले गंदे रसायन युक्त पानी से लोग परेशान हैं और वो लोगों के घरों में जा रहा है, तो कहीं ना कहीं उनकी मंशा में कमी है या इच्छा शक्ति की कमी है कि उनसे ये सॉल्व नहीं हो पा रहा है। हम बात करें राजस्थान के भिवाड़ी की, वो रेवेन्यू के मामले में राजस्थान में अच्छा खासा अपना अव्वल स्थान रखता है। तो हम बात करें धारुहेड़ा की, तो ये भी अपना एक अव्वल स्थान हरियाणा के अंदर रखता है। लेकिन दोनों सरकार की तरफ से कोई यहाँ के लोगों की पैरवी नहीं की जा रही है कि उन लोगों को इस काले गंदे पानी से कैसे मुक्ति दिलाएं। हमारे यहाँ के लोग सारे परेशान हैं। हमने कोशिश किया था कि हम सभी लोगों को इकट्ठा करके एक महापंचायत करें और संगठित करके एक लड़ाई लड़ें, लेकिन पता नहीं कौन लोग हैं, कुछ लोग इस तरह का रचना रच रहे हैं कि ये चीज़ें सक्सेस ना हो। उन लोगों का वो कहीं हमें आपस में लड़ाने के लिए कभी छोड़ देते हैं, कभी छोटी-छोटी बातों पे गली मोहल्ले के जैसे लड़ाइयाँ। अगर इस तरह से इस लड़ाई को लड़ेंगे तो इसमें सफलता मिलने के चांस कम हो जाएंगे। हमें संगठित होके पूरे मन से एक दूसरे के साथ लग के इस लड़ाई को लड़ना होगा। पूरे तीन साल हम धारुहेड़ा नगर पालिका को दे चुके हैं। अगर उनसे ये काम होना होता तो हो चुका होता। अब हम सरकार से जो भी अधिकारी हमारे को इसमें मदद कर सकता है, जो भी हमारे उच्च नेता जो हैं इसमें मदद जो कर सके, हम सबसे मदद मांगेंगे और धारुहेड़ा के लोगों को इस नरकीय जीवन को जीने से उनको मुक्ति मिले, उनको इस जो काले पानी है जो उनके घरों में घुस जाता है, उनका पूरा मतलब जो रहन सहन है वो नरकीय उन्होंने बना दिया है। हम कोशिश यही कर रहे हैं कि हम सब मिलकर इसकी एक लंबी लड़ाई लड़ें और इसमें सफलता प्राप्त करें। अभी आ, मैं बात करूं क्योंकि पिछले अगर दो तीन साल से हम देखें तो बिना बारिश के भी पानी आता, पहले कभी-कभी आता था तो बारिश का पानी आता था और वो एक दो घंटे में साफ भी हो जाता था, लेकिन पिछले दो या तीन साल से ये समस्या इतनी विकराल रूप इसने ले लिया है। हाईवे पूरा जाम हो जाता है, एंट्री एग्जिट धारुहेड़ा की पूरी तरह बर्बाद हो जाती है। धारुहेड़ा के सेक्टरों के पानी, जो सेक्टरों के घर हैं उनमें पानी मतलब अगर हम बात करें एक एक दो दो फुट उनके घरों में चला जाता है। तो ये जो समस्या है ये लोग सारे परेशान हैं, कोई एक किसी एरिया की ये प्रॉब्लम नहीं है। मैं बा अगर हम देखेंगे तो आसपास के जो 25 किलोमीटर का जो हमारा रेडियस बनता है धारुहेड़ा सेंटर अगर हम लेते हैं तो वहाँ सब ये इस ग्राउंड वाटर को भी दूषित कर दिया है और लोगों के घरों में टीडीएस जो पानी का हो गया वो दो दो हज़ार तक टीडीएस हो गया है। तो आने वाली पुश्तों के लिए ये कहीं ना कहीं ये जहरीला जो पानी है ये उनके जीवन के साथ भी खिलवाड़ कर रहा है और हमारे भविष्य के साथ भी खिलवाड़ कर रहा है। देखिए, मैंने उनके सामने जब वो हमारे धारुहेड़ा में हमारे लोगों के बीच आए थे तो मैंने अपनी बात रखी थी कि क्यों ना गहलोत साहब से कह के अगर वहाँ आपकी सरकार है तो वहाँ बात कीजिए, अगर हमें इस गंदे पानी से मुक्ति गहलोत साहब की प्रयास से या हरियाणा सरकार किसी भी एक सरकार के प्रयास से हमारे भिवाड़ी के और धारुहेड़ा के दोनों के लोगों को अगर मुक्ति मिल जाए और ये जो पॉल्यूटेड पानी जो है इसका समाधान अगर कहीं हो जाए तो ये जनता बड़ी आभारी होगी। अब चूंकि हमने तो अपनी बात रख दी थी, अगर मेरा तो एक सुझाव ये है कि जनता को एक आंदोलन जो संगठित होकर लड़ना चाहिए। अगर ये दोनों सरकारें हमारी नहीं सुनती है तो चंडीगढ़ की तर्ज पर भिवाड़ी और धारुहेड़ा को मिला के एक यूनियन टेरिटरी बना दिया जाए, ताकि चंडीगढ़ के जैसा हम अपने शहर को, क्योंकि रेवेन्यू देने के मामले में भिवाड़ी भी अव्वल है, धारुहेड़ा भी अव्वल है, और हमारा रेवेन्यू हमारे ही काम नहीं आ रहा है, हमारे लोगों के काम नहीं आ रहा है। हमारी जो गली मोहल्ले की लड़ाई है, हम उसमें जो आपस में लड़कर आपस में जिस तरह से हम एक दूसरे से उलझ रहे हैं वो उलझना नहीं चाहिए। हमें संगठित होके हमें बड़ी लड़ाई लड़नी है। तो ये जो एक जीत जो होगी हमारी, ये तभी होगी जब हम सब मिलकर इस लड़ाई के खिलाफ एकजुट होकर हम लड़ाई लड़ें। देखिए, प्रयास करें, हम तो ये कहते हैं हम कोई भी हमारे लिए प्रयास करेगा, अगर वो ये सच में ही हमारे को प्रयास से, उनके प्रयास से अगर हमारे को कुछ भी एक परसेंट भी लाभ होता है तो हम बिल्कुल उनको इसका आभार भी व्यक्त करेंगे। और धारुहेड़ा की जनता और भिवाड़ी जो ये आसपास क्षेत्र की जितनी भी जनता है वो सब आभारी उनके रहेंगे। हमें हमें इस गंदे पानी से मुक्ति चाहिए, कैसे भी करके हमारे को, हमारी जनता को इस गंदे पानी से मुक्ति दिला दी जाए। समाधान देखिए, बार बार मीटिंग होती है, बरसात आती है, बरसात के टाइम ये लोग मशीन लगा के वहाँ पे खड़ी कर देते हैं, टेंडर कर देते हैं नाले साफ़ करने के लिए। पहले अगर तैयारी की जाए कि बारिश के सीज़न को आने से पहले हम लोग नालों की सफाई कराएँ, प्रॉपर व्यवस्था करें कि अगर कभी हमारे यहाँ बारिश का या कोई ऐसी तरह की व्यवस्था आ जाए, जल भराव की स्थिति आ जाए, तो कैसे उससे हमें पार पानी है, ये हमारे को प्लानिंग पहले ये मानसून के आने से पहले करना चाहिए। लेकिन जब मानसून आ जाती है, जब ये बिल्कुल लोगों के घरों में पानी घुस जाता है, तब ये हमारी नगर पालिका जागती है, तब प्रशासन जागता है, तब मीटिंगें शुरू होती है और उसके बाद में ये मानसून का सीज़न चला जाता है और वो अगले साल पे बात चली जाती है। पिछले दो तीन साल से हमारे साथ यही हो रहा है। हम राव इंद्रजीत सिंह के पास भी अभी जाने के हम जो सब लोग मिलके अपना प्लान करेंगे। हम जितने भी जो भी हमारे यहाँ लोकल लीडर्स हैं, जो हमारे यहाँ प्रतिनिधि हैं, हम चाहते हैं कि वो संगठित होकर सरकार के ऊपर दबाव बनाएं। हम उनका सहयोग करने के लिए तैयार हैं और ये धारुहेड़ा क्षेत्र को हमारे आस पड़ोस के जितने भी धारुहेड़ा से तहसील के जितने भी गांव हैं, ये सभी इस समस्या से परेशान हैं और उनकी समस्या का समाधान तभी हो सकता है जब कोई सीरियस होके इस पानी को, जो ये गंदा पानी आता है, जो बिना किसी जैसे हम बात करें कि रोड से ही आना शुरू कर देता है, ना ही इसका कोई ये है कि बारिश आई है तभी आता है, बिना बारिश के भी आ जाता है, तब तक इसका प्रॉपर डिस्पोज ऑफ नहीं होगा, ये समस्या का समाधान नहीं हो सकता। हमारे को अच्छी प्लानिंग करनी लगेगी, उसके लिए बजट चाहिए। बजट सरकार के पास है, नगर पालिका के पास है। अगर उनको समझ में नहीं आता तो हम उनकी मदद करने के लिए भी तैयार हैं। हम लोग तीन दिन हो गए इस प्रयास में लगे हुए हैं कि किसी तरह से भी इस गंदे पानी से धारुहेड़ा क्षेत्र के लोगों को मुक्ति मिले, लेकिन देखते हैं अब क्या होता है, भविष्य में लड़ाई लड़ेंगे और पूरी एकजुट होकर लड़ाई लड़ेंगे। लोग तो सिर्फ एक ड्रामा करना चाहते हैं, उनकी मंशा, उनके पास संसाधन है, उनके पास बजट है, अगर उनकी मंशा है तो वो नगर पालिका क्षेत्र के अंदर या नगर पालिका धारुहेड़ा क्षेत्र जो भी हमारा बनता है, धारुहेड़ा तहसील के अंदर जो भी आता है, ये सारा पाना पानी जो है धारुहेड़ा, दूषित पानी जो है धारुहेड़ा क्षेत्र के अंदर आकर ये जल भराव हो रहा है, हमारा हाईवे खराब हो रहा है। अगर उनकी मंशा ठीक है तो अब तक वो कर चुके होते। वो सिर्फ एक ड्रामा अपनी नाकामियों को छुपाना चाहते हैं। उन लोगों की मंशा काम करने की नहीं है। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि भाई हम क्या करें, हमारे हाथ में कुछ नहीं, हम तो इस्तीफा दे देंगे, लेकिन वो इस्तीफा भी नहीं दे देंगे। शायद धारुहेड़ा की जनता तो बिल्कुल यही चाहती है कि किसी तरह से नालायक लोग इस्तीफा दे दे और हमारे को इनसे मुक्ति मिले, क्योंकि धारुहेड़ा नगर पालिका की जो मक्कारी और जो काम ना करने की नीति है, उससे हमारा धारुहेड़ा क्षेत्र का हर आम मतदाता, हर यहाँ का आम नागरिक बिल्कुल मतलब दिल से दुखी है और उनकी इच्छा भी है कि अगर इनको काम नहीं आता है तो यहाँ से इस्तीफा दे और हमारे को मुक्ति दे। देखो, ड्रामा करना ये उनकी नीयत पहले भी थी, आज भी है। और अगर उनकी नीयत काम करने की होती तो काम के लिए वो जाते सरकार के पास, कुछ प्लानिंग लेके जाते, कोई विज़न लेके जाते। उनके पास ना कोई प्लानिंग है ना कोई विज़न है, ये ड्रामा करेंगे और ड्रामा करके फिर वापस जाके घरों में बैठ जाएंगे। सॉल्यूशन ऐसे नहीं होता।
आपके पास अगर संसाधन नहीं है, आपके पास अगर बजट नहीं है, तो आप किसी दूसरे को, सरकार को या किसी को भी दोषी ठहरा सकते हैं, लेकिन लोकल प्रतिनिधित्व आपके पास है, प्लानिंग करना आपका काम है। सरकार के पास आप अपना एजेंडा बना के भेजिए, हाउस में मीटिंग कीजिए। अगर ये सब चीज़ें नहीं होती है तो दोष नगर पालिका पे ही जाता है।